नमस्कार दोस्तों स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल जी स्टेडी पर तो फ्रेंट्स फाइनली रेलवे की तरफ से बहुत बड़ी खुशकबरी देखने को मिली है और यह खुशकबरी है ग्रूप डी वाले बच्चों के लिए ग्रूप डी के जो वकेंशी निकाली गी थी 2019 के अंदर फाइनली आज उनकी डेट गोशित कर दी गई है एक्जाम की देखे फ्रेंट्स बच्चे बहुत सालों से प्रेशान हो रहे थे तीन साल वकेंशी को चुके थे अभी तक भी इसका कुछ पता नहीं था क्या होने वाला है क्या नहीं ठीक है तो यह अभी जो हुआ है यह सब आपका प्रेणाम है यह जो अभी Twitter अभी आन चला गया था 4 पांट दिन पहले यह सब उसी का प्रेणाम है देखेए अभी आन चलाने के बाद हुआ पर क्या-क्या था लाकों बच्चों ने ट्वीट किये थे उस ट्वीट को देखते हुए अभी एक दो 2022 से अगर कोई problem नहीं होती है किसी भी तरह की करोना या किसी अधर problem की वज़े से कोई problem नहीं होती है तो क्या होगा आपका तेश तारीक से exam स्टार्ट कर दिया जाएगा ठीक है तो आप अभी से अपनी preparation अच्छे से start कर दो फ्रेंट्स चलिए एक दो point और है इसके बारे में वह भी मैं discuss कर देता हूं अभी बता देता हूं तो देखिए अभी क्या था यह है आपके 4,85,607 यह बच्चे क्या है इनके application form reject हो चुके थे किसी वज़े से आपके photograph या सिगी nature में कोई mistake होगी उसकी वज़े से 4,85,607 बच्चे जो है वो reject हो चुके हैं तो आपको दुबा करना जिस आपने चेक कर लेना जिसका भी हुआ था यह ठीक है तो आप इसको अपलाई कर लेना दोबारा नहीं तो आप exam नहीं दे पाऊगे तो देखिए फ्रेंट मैं आपको बता दू जो भी बच्चे रेल्वे ग्रूप D की त्यारी कर रहे हो उनको जिस भी content की जुरू जरूत नहीं है जितने मोग टेस्ट चाहिए आपको मोग टेस्ट मिलेंगे एमसी की question जो भी आपको चाहिए है जिस भी चीज में आपको दिक्कत है कई से मिल नहीं पा रही है ठीक है रुपया पैसे खर्च करने पड़े तो आपको कोई जरूरत नहीं है कहीं भी रुपय आपको बिल्कुल फरी में सब content provide करवाँगा ठीक है तो आप comment कर देना और डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा WhatsApp नमबर में मिलेगा उस पर WhatsApp करके भी आप चीजें मांग सकते हो चाहिए किसी भी तरह आपको content चाहिए है और इसकी जो इसके रिगार्डिंग एक्जाम के रिग कहीं पर भी आपको चैनल पर कोई भी चीज भेक नहीं मिलेगी ठीक है तो फ्रेंट्स आप अपनी प्रिपेशन बिल्कुल अच्छे से करते रहें अगर कोई क्वैरी है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नमबर होगा वहाँ पर कुछ भी पूछ सकते हो ठीक है फ्रे